हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ixamBee में। तो आज है गाइस 24 मई और 24 मई में आपको 23 और 24 दोनों ही दिनों का यहाँ पे जो current affair in the form of MCQs में लेके आ चुका हूँ। साथ ही साथ मैं आपको उन क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी Static GK होगा वो भी मैं यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। अगर आप तैयारी कर रहे हो बैंकिंग की, आप तैयारी करते हो SSC की, स्टेट पीसीएस की, स्टेट की किसी भी एग्जाम्स की, तो उन सभी के लिए ये current affairs आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। चलिए हमारा पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का। तो according to the Bloomberg billionaire index, तो ब्लूमबर्ग की एक इंडेक्स आती है, एक रिपोर्ट आती है, इसमें वो बात करते हैं दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है। तो यहाँ पे ये बता रहे हैं जो इस लिस्ट में टॉप किस व्यक्ति ने किया है और उनका नेटवर्थ जो है वो है 220 बिलियन की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पे, ठीक है, मिलियन की बात नहीं कर रहा हूं मैं यहाँ पे। 220 बिलियन यूएस डॉलर उनके पास है, उनकी नेटवर्थ है, उनकी कमाई है और इन्होंने टॉप किया। तो आपको पता है, है ना, फ्रांस के यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे बर्नार्ड आर्नोल्ड, मतलब इनकी एक बहुत बड़ी कंपनी है, परफ्यूम की कंपनी है और भी इनके अपैरल्स के स्टोर्स हैं, बहुत सारी मतलब बड़ी कंपनी है। एक तो आपने सुना भी होगा लुई विटॉन, है ना, तो ये लुई विटॉन भी आपने जो कंपनी देखी हुई, ये उसके सीईओ भी है, ये भी आप ध्यान देना, ये आता है एग्जाम में, बहुत अमीर व्यक्ति हैं। ओके, ये फर्स्ट में आए हैं ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स में और भारत की तरफ से जो फर्स्ट रैंक था वो था मुकेश अंबानी का, सेकंड में आए हैं गौतम अडानी। ओके, भारत की ये बात कर रहा हूं मैं, और ये टॉप 15 में भी आपको देखने को मिलेंगे मुकेश अंबानी और गौतम अडानी जी। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who has been recently re-elected as the president of Dominican Republic? तो दूसरे टर्म के लिए यानी कि दोबारा से ये प्रेसिडेंट बने हैं डोमिनिकन रिपब्लिक के। अब ये जो डोमिनिकन रिपब्लिक है ना, ये आपको नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में एडेड देखने को मिलेगा, कैरेबियन आइलैंड्स में आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे वेस्ट इंडीज है, जहाँ पे हैती के बगल में है ये कंट्री। ओके, तो ये कंट्री बहुत छोटी कंट्री है, पहली बात तो आइलैंड कंट्री है, चारों तरफ से समुद्र से घिरी हुई है। ओके, तो ये हो गया आपका डोमिनिकन रिपब्लिक। और इसके कौन है? लुई रुडोल्फ। हालांकि इनका बहुत बड़ा नाम है, लेकिन आप इतना ही याद रखो, लुई रुडोल्फ, रुडोल्फो क्या बने हैं यहाँ के, इसके प्रेसिडेंट बने हैं दूसरे टर्म के लिए। रिसेंटली अगर बात करते हैं हम हाल ही में किस राज्य सरकार ने बोला है कि जो महिलाएं हैं, जो भी सरकारी अनुबंधित नौकरियां होती हैं, उनमें जो आरक्षण होता है, जो उसमें रिजर्वेशन होता है, वो महिलाओं के लिए 33% कर देंगे। अभी एक current affairs तो आपने सुना होगा जनवरी 2024 में, है ना, जहां पे उत्तराखंड में महिलाओं को 30% तक का यहाँ पे क्या दे दिया गया था, एक तरीके से आप बोल सकते हो रिजर्वेशन दे दिया गया था वुमेन्स को सरकारी नौकरियों में।
अब यहाँ पे बोल रहे हैं गवर्नमेंट के जो भी कॉन्ट्रैक्टेड जॉब होंगे, गवर्नमेंट ने मान लीजिए कोई संविदा पे जॉब निकाली, कोई प्राइवेटली जॉब निकाली, कोई ऐसी जॉब निकाली जिसमें वो गवर्नमेंट के सारे के सारे, मतलब एक तरीके से आप समझ सकते हो कॉन्ट्रैक्ट जॉब जो होते हैं एक साल दो साल तीन साल के लिए, पक्की नौकरी की बात यहाँ पे नहीं कर रहे हैं। तो ये जो कर्नाटक है, कर्नाटक गवर्नमेंट ने बोला है कि हम महिलाओं को 33% का आरक्षण देंगे अपनी कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब में, गवर्नमेंट की कॉन्ट्रैक्चुअल जॉब में। चलो आगे देखो, अब travel and tourism development index 2024 का जारी हो चुका है। पहली बात तो ये किसने रिलीज करी है ये आप ध्यान देना। तो ये रिलीज कौन करता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, WEF आपने सुना होगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसको क्या करता है? रिलीज करता है। इंडिया का रैंक कितना था? इंडिया का रैंक था 39 और इंडिया ने टॉप किया है South Asian country. South Asian में ज़्यादा है भी नहीं वैसे जो इंडिया कॉम्पीट कर पाया, बांग्लादेश, पाकिस्तान, ओके, नेपाल, भूटान, ओके, और श्रीलंका, आपको ऐसी पाकिस्तान, आपको ऐसी कंट्रीज मिलेंगी जो मतलब इंडिया से बहुत ही नीचे हैं, तो उनसे तो कंपटीशन है ही नहीं हमारा। और टॉप किसने किया है इस इंडेक्स को? तो ये करा है यूएसए ने। ये भी आप लोगों को ध्यान देना है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, कौन सी यूरोपियन कंट्री ने रिसेंटली एक कंट्री पैलेस्टीन जो थी उसको कंट्री का स्टेटस दे दिया है? कई लोग फिलिस्तीन को एक देश नहीं मानते, तो इन देशों ने अपना विरोध प्रकट करने के लिए फिलिस्तीन को एक कंट्री का स्टेटस दे दिया है। तो कौन थी वो कंट्री? नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन। स्पेन आपको पता है और मोरक्को के बीच में आता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, है ना। स्पेन, मोरक्को और पोर्चुगल में बताओ क्या होने वाला है, कौन सा वर्ल्ड कप किस चीज का होगा, फुटबॉल का होगा या फिर क्रिकेट का होगा, ये भी आप लोग मुझे बता सकते हो। ओके, यूरोपियन कंट्री है नॉर्वे, आयरलैंड और स्पेन, इन्होंने बोला है कि अब फिलिस्तीन को हम एज अ कंट्री मानते हैं। और एक और चीज, इसके विरोध में इसराइल ने क्या करा, इन कंट्री से अपने जो एम्बेसडर्स होते हैं, जो राजदूत होते हैं, उनको बुला लिया है। ओके, चलो अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पे, इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे हम लोग कब मनाते हैं, यानी कि अंतरराष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये कब मनाते हैं हम लोग? ये मनाते हैं 22 मई को, है ना। 21 मई को हम लोग क्या मनाते हैं? नेशनल एंटी टेररिज्म डे, राष्ट्रीय आतंक विरोधी दिवस। ओके, और पहली बार जब ये हमने इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी मनाया था, ये हमने कब मनाया है? 2001 में हमने ये मनाना स्टार्ट किया है। भारत में एक आपको बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट मिलेगा जिसे हम बोलते हैं वेस्टर्न घाट, है ना। ये भी चीज आपको यहाँ पे ध्यान देनी है। चलो, कौन से इंस्टीट्यूट ने अपनी रिसेंटली अपनी एक हाल ही में अपनी एक रिसर्च प्रेजेंट करी है, air pollution and health effect in North India, ये इनकी रिपोर्ट का टाइटल है, जिसपे इन्होंने एयर पोल्यूशन, यहाँ पे जो पर्टिकुलेटेड मैटर मैटर होते हैं हवा में, जो डस्ट होती है, जो धूल होती है, उनके बारे में यहाँ पे डिस्कस किया है।
उनसे रिलेटेड जो भी बीमारियां होती है, हम उनसे कैसे बच सकते हैं, हम उनको कैसे कम कर सकते हैं, इन सभी के बारे में इन्होंने यहाँ पे बताया है। तो वो कौन सा आईआईटी, आईआईटी जयपुर ने अपनी एक जो इनकी एक जर्नल होती है हर साल निकलती है, उसमें ये रिसर्च जो है इसको प्रेजेंट किया है। ओके, अगला क्वेश्चन देखो, कौन से बैंक ने, कौन सा बैंक रिसेंटली एक सबसे बड़ा टॉप टॉप परफॉर्मर सरकारी बैंक, पब्लिक सेक्टर बैंक साबित हुआ है बिजनेस ग्रोथ में, जो कि है फाइनेंशियल ईयर 2023-24 का। ये चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान देना। सबसे आ, मतलब ये जो बैंक है टॉप परफॉर्मर रहा सभी सभी सरकारी बैंकों में, बारह के बारह सरकारी बैंकों में। और ये आप ध्यान देना सबसे ज़्यादा ग्रोथ किसने करी है, बैंक ऑफ बीओएम जिसे हम बोलते हैं ना, बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने ग्रोथ करी है। एसबीआई आया है सेकंड नंबर में, एसबीआई की ग्रोथ रेट 13.12 है, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की ग्रोथ रेट 15.9 है। ये भी चीज़ आप लोग ध्यान देना, एग्जाम में आ सकता है अगर डीप क्वेश्चन पूछेगा तो। अब आपने बताना है कि कौन सा weapon system recently handed over करा है इंडियन आर्मी को, Indo Russian rifle private limited IRRPL ने, जो कि अमेठी में। इंडिया और रशिया मिलके वैसे तो क्या बना रहे हैं, ब्रह्मोस बना रहे हैं, है ना, बना भी दिया है। अब इंडिया और रशिया, अब पता है आपको रशिया की ना ए के फोर्टी सेवन राइफल बहुत फेमस है, आप किसी भी मौसम में इसे चला सकते हो। तो ये मिलकर एक क्या बना रहे हैं, ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल बना रहे हैं फौज के लिए। अब ये दोनों ने मिलकर ये क्या करी, एक तरीके से अपनी एक जो फैक्ट्री है यहाँ पे स्टैब्लिश करी है अमेठी में, तो ये एग्जाम में आ सकता है। तो ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल दी है। ओके, आज का लास्ट क्वेश्चन है 2024 में, मई 2024 की बात कर रहे हैं। ईरान के इंटरिम प्रेसिडेंट बनाए गए हैं क्योंकि डेथ हो चुकी है ईरानी प्रेसिडेंट की हेलीकॉप्टर क्रैश में। ओके, तो वो थे रईसी, ये भी चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान देना, रईसी जी की मृत्यु हो चुकी है। अब उनकी जगह कौन बने हैं, तो मोहम्मद मोखबिर, मोहम्मद मोखबिर को इंटरिम प्रेसिडेंट बनाया गया है। अच्छा, यहाँ के सुप्रीम लीडर कौन है, तो आयातुल्लाह अली खमेनी, ये इनके सुप्रीम लीडर है। अभी इनके फाइनेंस मिनिस्टर की भी मृत्यु हो गई थी, कौन थे, अमीर अब्दुल्ला थे, अभी वो बने हैं इनकी जगह कौन, अभी इंटरिम है, ठीक है, अली बघेरी खानी। अब ये जो है ना, ये पाँच महीने में इनको यहाँ पे इलेक्शन करवाने पड़ेंगे और उन पाँच महीनों में नए प्रेसिडेंट आपको देखने को मिलेंगे ईरान के। ओके, तो ixamBee के द्वारा गाइस एक Online Course है SSC SuperPack, जिसमें आपको बहुत अच्छी चीज़ें मिलेंगी देखने के लिए, आपकी तैयारी अच्छी तरीके से हो सकती है, शॉर्ट एंड क्रिस्प नोट मिलेंगे आपको, आप Telegram ग्रुप में बात कर सकते हो, सारे के सारे जो एग्जाम्स होते हैं ना उन सभी की पीडीएफ मिलेगी आपको। डायरेक्टली आप मुझसे भी बात कर सकते हो। मेरी आईडी है Vikram Sir जी के। अगर आपका एग्जाम से रिलेटेड कोई भी प्रश्न है कि सर इसमें ऐसा क्या होता है वैसा क्या होता है, तो आप मुझे जरूर मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि मैं जल्दी जल्दी आप लोगों का रिप्लाई कर पाऊँ। मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड जय हिंद।